Maximum height का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। मैक्सिमम का मतलब होता है अधिकतम या ज़्यादा से ज़्यादा, और हाइट जो है वो किसी चीज़ की ऊंचाई को कहते हैं। तो कहीं पर किसी चीज़ की हाइट की जो ज़्यादा से ज़्यादा लिमिट होती है उसको उस चीज़ की Maximum height कहा जाता है। यानी कि किसी चीज़ की हाइट जो है ज़्यादा से ज़्यादा कितनी हो सकती है उसके लिए Maximum height का इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि मान लीजिए कोई पेड़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा 25 मीटर ऊंचा हो सकता है, तो हम कहेंगे कि इस पेड़ की जो Maximum height है वो 25 मीटर होती है। यानी कि किसी भी चीज़ की ज़्यादा से ज़्यादा ऊंचाई, यानी कि maximum height refers to the highest point और distance above a specified reference level. It's a measurement often used to describe the vertical extent of an object, structure or phenomenon. यानी कि किसी भी फिनोमिनन का या किसी भी स्ट्रक्चर या ऑब्जेक्ट की जो ऊंचाई होती है वर्टिकल, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ जो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सटेंट होता है, यानी कि विस्तार होता है, तो उसको हम उसकी Maximum height कहते हैं। इसको इन एग्जाम्पल सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। The maximum height of the skyscraper is 300 metres, making it one of the tallest building in the city. ये जो स्काई स्क्रेपर है, स्काई स्क्रेपर का मतलब होता है कि कोई भी गगनचुंबी इमारत होती है। गगनचुंबी इमारत मतलब कि बहुत ऊंची इमारत जो होती है, जिसे बहुमंजिला इमारत भी कहते हैं, तो जिसमें यानी कि 20-25 फ्लोर हों, तो ऐसी जो इमारतें होती हैं, बिल्डिंग्स होती हैं, उनको स्काई स्क्रेपर्स कहा जाता है। तो ये जो स्काई स्क्रेपर है इसकी हाइट 300 मीटर है, यानी कि 300 मीटर ऊंची है और इस शहर की सबसे ऊंची इमारत बनाता है, यानी कि जो इसकी 300 मीटर की हाइट है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।